हाई स्टूडेंट्स नेक्स्ट प्रस्चन देखें प्रस्चन नम्मर शिक्स यदी दो ब्रतों समान, लंबाई, कीचाप, केंद्र पर, क्रम्स है साथंस वा पिचेतरंस का होण, अंतरित करें, कूप, अंकी तरिज्जाओं, का अनपाद, म्याद कीज़ें जो में जो एक रह्ते लो एंग पॉद एंग झाल हुड जो सब्सक्काइब एंग यहां डियर्दान्ट लो एंग वाय और लोकित तंग यहां जोस्ता हुड इंग इंग तंग और इंड़िस जिए इसिट गजिए पोफ बास ऑंट रशें तर र रधिगि दे रधिर आ खर चांट दो ब्रत हैं दो ब्रत हैं समान लंबाई की चाप तो ब्रत जो है चाप की लंबाई समान है तो मान लिया हमने माना प्रत्थम ब्रत की तरज्जा आरवन वा दुतिय ब्रत की तरज्जा आरटू है रेडियस ओफ फस्ट एंग शेकंड शेकंड शेकर कि आरवन आर में सफ हिए यह उन्क्र है अगर वह वो पहला यह व्रत आर्प लिए आप टरज्जा है आरवन तो मुझे और यह और अदुद बना रहे आए और यह आई रेक्ट यह आई उस्ट का आए इसकी लंबाई मान लिए हमने है कि अब यह दूसरा सरगल है कि इसकी तरज्जा है कि और टूँँ अब कि यह आपका चाप है चाप की लंबाई है लंबाई इसमें भी है यह कौन आपका पिछे तरड गरी है कि यह पहला व्रत है यह दूसरा व्रत है यह प्रथम ब्रत की बात हो रही है इन्नों फॉस्प सरगल है और यह दूतिय ब्रत में बात हो रही है कि इन्नों है कि सब्सक्राइब तो पहले ब्रत में दिहम बात करें है कि पहले ब्रत की दिहम बात है करें तो पहले ब्रत में आपको कौन दिया हुआ है इदर वाले में आपका थीटा वन है 60 दिए तो 60 इंटु पाई वाटे एक्सों सी मसलों पाई वाटे 3 रेडियन वागी थीटा ऐसे खीटा टुदेखें वागी तो देखें वागी ब्रत कूसरेंट पाँस से काटें अंहें ऑसे काटें थे यह बंद्रेवार और वाँसे काटें चैक्षी वाटे पर तीन से काट दो फाइप पाइव इंड और लेडियन ऐना कि इसकी और कैलाने ये भी यह फी है यह फीलम है इसकी आफ यह पाय ओन कि इसकी तिल्जा आइवान है कि रेडियस ऑफ पर्स्ट सब्सक्राइए प्रथम ब्रत की त्रिज्ञ यह चाप आर्टू क्या है कि रेडियस ऑफ सेकेंड है कि दूतिय है कि ब्रत की अब फॉर्मला लगा दें पहले वाले में फॉर्मला लगाएं कि देल की दिवाद करें आएं तो ट्रिटा वन इकवल टू एलवन अप्वाण आर वन यहां से था एलवन अपॉन ट्रिटा वन आप कि इसी तरीके से आर्टू की अधिवात करें आर्टू होगा कि एल्टू अपॉन ट्रीटा टू अब दोनों तरज्जाओं का इन पास बताना है आरवन अर्बा आर्डू कितना है एलवन अपॉन पाइए और यह है ट्वेल्व एलवन अपॉन पाइप लगाँ है अब है कि तो कि तना रही है 15 वटे 12 तीन से इसको बाड़ दें तो 5 वटे 4 तो आरवन अनपाथ आर्डू हुआ पांच अनपाथ चार पहले ब्रत और दूसरे ब्रत की तरज्जा का अनपाथ पांच अनपाथ चार है यह आर्डू अपॉन आरवन नकालें तो चार अनपाथ पांच है ठीक है इस तरीके से इस क्वेश्चन को हुने सौर्य किया और देखें जरा नेक्स देखें क्वेश्चन नंबर सेविन और लास्ट जो है क्वेश्चन नंबर सेविन के अगरा एक पेंडूलम जिसकी लंबाई पेचेतर सेंटेंड है दोलन करता है यदि उसकी नौक के साथ शाप की लंबाई नेमन हो तू रेडियन में कौन ग्याद दीजिए फस्त है 10 cm, 2nd है 15 cm और 3rd है 21 cm इसको इंग्रिष देह लें आपने हैं तू प्यम्र दीए, ज question, if its length is 75 cm and the tip book describes an पार पॉप नेंथ फॉस्ट एंसेंट्यूंटर सेकेंड फिफ्टीन सेंट्यूंटर और थर्ड है 21 सेंट्यूंटर यह इस वेस्ट्चन को आप पहले समझ लें कोई ऐसी दिक्कत वाजी बात नहीं है कि पेंडूलम सब जानते होंगे शोटी क्लास में पढ़ा होगा यहां जैसे बंदी आपने वह क्या करता है जैसे माल जी आपने यहां से बंधा होगा है यहां पर है अब आपने इसको ऐसे खींचा कि दर कीचेंगे दर भी जायाएगा एक पेंडूलम जिसकी लंबाई 75 सेंटियों रही है यह सेवेंटी पाशेंटियों इसकी नोग के साथ चाप के लंबाई यह चाप गा यह चाप है मालो यहां एथी प्रारमिक अवस्ता भी आ गई है फैनल अवस्ता इसके बाद फिर वापस लोड़ा इस तरीके से यह दोलन कर रहा है कि यह हो गया आपका चाप या आर्प कि यह सेवेंटिफाइव देदार समय सेवेंटिफाइव रहेगा यह कौण पूछ रहा है और इसके तीन भाग दे दिये हैं तो इसमें आपको यदि देखा जाए तो रेडियस पता है रेडियस या त्रिज्जा पता है कि इतनी है कि सेवेंटिफाइव सेंटिमेंट है त्रिज्जा और कौण आपको ग्याद करना है और वह भी किसमें रेडियन में करना है और जो चाप है कि एक बार दस सेंटिमेंटर है तो फिर फंद्रे सेंटिमेंटर है तो इस क्वेश्चन के तीन पार्ट है तो तीनों पार्टों को दीरे दीरे करके देखेंगे पर्स्ट पार्ट में क्या दे रहा है हमें रेडियस पता है 75 सेंटिमेंटर है और जो चाप है पहली बार में दिया है आपको आपको ज्यात करना है तो हमें पता है कि ठीटा रेडियन में हो वह होता है चाप वटे रिज्जा रेडियन में अजिए इकवेट चाप यार्ग है और यह तरह जांए कि चाप किज़ेंगे चाप रख दीजिए 10 cm on 75 cm करें पांस से इसको काटा तो बढ़ दोबार काटा ये आसे चेटरवाद तो टू आई 15 रेडियन आगे देगा कि यह केवल और केवल पहला वाला पार्ट होगा यह इसी करकार से कि दूसरा वाला पार्ट देखें कि उसरे वाले पार्ट में क्या दे रहा है इस इस वाले पार्ट में आड़ तो आपका 75 cm आड़ी है एल जो है आपका 15 cm चाप की लंबाई लेंद्ध और ठीटा आपको ग्याद करना है तो हमें पता है ठीटा इन रेडियन एक पर पॉन रेडियस चाप पॉन तरिजाब कितना है भी चाप है 15 cm और तर्जा है पिचेतर सेंट्रीमिटर सेंट्रीमिटर अंदरे से पांच वर गट गट गया तो थीख वटे पांच पांच और रेडियन तो एक वर्टे पांच रेडियन आ गया है इसका आप पॉन्ट में लेना चाहिए पॉन्ट में लें ऐसे छोड़ना चाहिए ऐसे छोड़ सकते हैं और इसका तीसरा पार्ट देखें पार्ट में क्या दे रहा है आपका रेडियस है वह तो सेवेंटी फाइव सेंट्यूमिटर ही है है यह आपका 21 सेंट्यूमिटर है चाहिए लम्माई किता हमें रेडियन में कि याद करना है तो हम जानते हैं किता हमु हम हम जानते हैं कि पीटा रेडियन आहां हम देखें यह कितना दिया है इसे काटेंट तो साथ बार कटेंगा यह 25 इस प्रकार से यह तीसरा पार्ट हुआ है इस चेप्टर के अंदर जो भी हमने पढ़ा है उसका एक बार अलका सा एक रिवीजन देख लें इससे चीजों को आपको आसामी से याद रखाया सकें तो हर इस वाले टॉपिक में हमने क्या क्या चीजें पड़ी तो सबसे पहले तो हमने पढ़ा कि तीन सो साथ डिगरी बरावर उताए टू पाई रेडियन एक डिगरी किता होगा टू पाई राई थ्री सिक्स्टी एक डिगरी में इतना आये हैं इसी तरीके से चूंकि तूपाई रेडियन इपल तो होता है थ्री सिक्स्टी डिगरी तो एक रेडियन रावर होगा थ्री सिक्स्टी डिगरी अपाई यानी एक तो अच्छी डिगरी बटे पाई रेडियन इसके साथ साथ लिए हम आता है एक डिगरी में होता है सिक्स्टी मिनट और एक मिनट में होता है सिक्स्टी सेक्ट यह बहुत जहरूए है तो यह ऐसे चोड़ सकते हैं या इसको आप खल करना चाहें तो कर सकते हैं एक सो सी डिगरी उपाउन ये वैल्यू वाइस और इसको दो से पाड़ दो और नवए डिगरी इंटू साथ बटे जारा तो तो तीन सो साथ डिगरी बटे जारा या एक रेडिया नहीं है कि अब इसको कैसे हम करते हैं वह देखेंगे अब मुद्ध इस और मुद्ध इस तो तो यह रेडियन है अब मरावर्ण नहीं चैसो तीस टिगरी इस तो ग्यारे अच्छा वाच्छा और जीरो तो ग्यारे अएसाथ शत्याइट तो अ तो पूरा पूरा आ गया है अब यह तो तीन देगरी में साथ मिनट होते हैं तो तीन देगरी में सब्सक्राइब करें चार मिनट को सेकंड में साथ होते हैं तो दो सो चारीश सेकंड अब दो तो चारीश मांदे तो दो सो चारीश सेकंड ने वागव तो ग्यारे गुवाइस तो ग्यारे तो तो एक तीस अब इसका मतलब क्या हुआ है एक रेडियन बरावर सक्तावन डिगरी शोले मिनट इक्कीस या बाइस सेकंड एक रेडियन बरावर सक्तावन डिगरी शोले मिनट इक्कीस सेकंड यह हुआ है और वन डिगरी इक्वल टू होता है पाइवाइवाइवन एक्टी या और कोई व्यदी कोण का माप करना होता है कि प्रारमे क्रेखा है यदी आपका कौन धनात्मक है तो उपर की तरफ ना पूंग और यदी आपका कौन धनात्मक है तो उसे पीचे तरफ ना पूंग कि यह अब आपकी प्रारमे क्रेखा है कि तरह में तरह कोण की तरफ में तो दनात्मक होता है कोण और गड़ी की दिशा में भूमें तो दनात्मक गड़ी कि दिशा में कौन रनात्मुक तथा गड़ी की दिशा के विफरीत कौन धनात्मुक होता है इस प्रकार से आप इस पूरे का एक्वित रिविजन देख लिए हैं और कोश्च जैसे अंगिल्स हैं उनको कैसे डिगरी रिडियन मज़ते हैं वह भी देख लाएं एंग डिगरी वरावर पाइवर अटेक्स प्रस्टियर्य आप इस डिगरी टावावर इस कावनापन। इस प्रकार से 45 डिगरी वरावर 45 गुड़ां पाइवर अटेक्स ते चारवार कटें पाइवर अटेक्स प्रकार से मांदो आपको अब यह तो कि आपका डेवर इस प्रकार से हैं अब यह तो आपका डिगरी को रेडियन मतलना होगें आप का हैं एक प्रकार तो शिक्स पाइवाई थ्री न्टो वानेटी डेगरी वाई इससे एक अटिक है शिक्स पाइवाई दिए शिक्स पाइव फाइव खर लें पांस से कटा शक्तिस वार शट्री से अगुणा दोवाँ चैम करें तो दोसो शोला डेगरी हैं इस प्रकार से शेवें पाइवाई सिक्स रहें है इसको डेगरी मज़नें आए शेवें पाइवाई शिक्स इंटो एटशी पाइपाई पाइब इस से एक थीजा अगे है दोसो दस एक बिए इसी प्रकार से 11.25 रिडियन हो है इस प्रकार से डिगरी को रेडियन में रेडियन को डिगरी में आप बदल सकते हैं ठीक है बच्चो वीडियो देखने के लिए बहुत को धन्य बार वार देखें इससे समझ में आ जाएगा झाल